Hello friends, welcome back to my channel GK Pharma Arts. मैं डी आर एक्स गोविंद। तो आज हम जानेंगे Duphalac Syrup के बारे में, जिसको मैन्युफैक्चर किया है अबॉट इंडिया लिमिटेड ने। हम जानेंगे इसके composition, uses, possible side effects और Contraindication के बारे में। इस Syrup के कंपोजिशन में लैक्टुलोज सोल्यूशन यूएसपी तीन पॉइंट तीन सौ पैंतीस ग्राम पर पाँच एम एल के हिसाब से जो इसकी क्वांटिटी है वो होती है। और जो इसकी कैटेगरी है वो laxative होती है। Laxative वो ड्रग होती है जो ड्रग Constipation यानी कब्ज को कम करती हैं, वो ड्रग जो है laxative category की ड्रग होती हैं। इस Syrup को कहाँ पर यूज करते हैं? तो ये जो Syrup है जो है लेटरिन को सॉफ्ट कर देता है। तो जिन लोगों का जो पेट सही से साफ़ नहीं होता है या जो है लेटरिन टाइट होती है तो उन लोगों में Syrup का यूज करते हैं। इससे जो है पेट जो है आसानी से साफ़ हो जाता है। और जब पेट साफ़ होगा तो जाहिर सी बात है जो Constipation है, कब्ज, वो भी नहीं होगी, तो कब्ज में ऐसे इससे जो है राहत मिलती है। Side effects क्या हो सकते हैं इस Syrup को लेने से? तो एब्डोमिनल पेन हो सकता है और लाइक नोजिया भी फील हो सकता है और वॉमिटिंग भी हो सकता है और डायरिया भी हो सकता है। ये Syrup जो है कहाँ पर सेफ होती है, क्या इसे हम प्रेगनेंसी में यूज़ कर सकते हैं? तो इसे जो प्रेगनेंसी में है आप डॉक्टर की सलाह से इसे प्रेगनेंसी में यूज़ कर सकते हैं। और ब्रेस्ट फीडिंग में यानी जो माताएं अपने बच्चों को स्तनपान कराती हैं वहाँ पर भी इसे जो है डॉक्टर की सलाह से यूज़ कर सकते हैं। और इसे जो है डायबिटीज़ में भी आप ले सकते हैं, क्योंकि जो इसमें जो शुगर होता है वो नेचुरल होता है, इतना ज़्यादा होता नहीं कि आप जो है इसे डायबिटीज़ में ना यूज़ करें। डोज क्या रहती है इस Syrup की? तो इसकी जो एडल्ट डोज है वो पंद्रह से पैंतालीस एम एल के बीच में दी जाती है। अगर जिसको ज़्यादा दिक्कत है तो पैंतालीस एम एल दी जाती है उसे, और इसको नॉर्मल सी दिक्कत है उसे पंद्रह एम एल दी जाती है। और इसे सात से चौदह वर्ष के बच्चों में जो है पंद्रह एम एल दी जाती है। और जो है इसे जो एक से छः साल के बच्चे हैं उसमें इसे पाँच से दस एम एल के बीच में इसे दिया जाता है। इस Syrup को जो है रात में लेना होता है, खाने के बाद जो है इसे आप लेना होता है इसे। ये Syrup कहाँ पर Contraindication होती है? तो ये Syrup जो है अपेंडिसाइटिस में Contraindication होती है। तो हमारी जो बड़ी आंत होती है उसका जो एक पार्ट होता है अपेंडिक्स, उसमें जब इन्फेक्शन हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं अपेंडिसाइटिस। तो इसमें काफ़ी पेन होता है, तो ये Syrup जो है वहाँ पर Contraindication होती है। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए यूट्यूब चैनल को हमारे, और इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों तक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।